आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ दाल बाटी की रेसिपी, एकदम शाही खाना, ये राजस्थानी खाना होता है। तो आज मैं आपके साथ दो तरीके शेयर करने वाली हूँ बाटी बनाने के, जिसमें आप बिना तंदूर बिना ओवन के घर पर बहुत ही ज़बरदस्त बाटियाँ बना पाएंगे, एकदम सॉफ्ट। मैं आपको तोड़ करके दिखा देती हूँ। ये देखिए कितनी आसानी से ये टूट रही हैं। और साथ में ही मैं आपके साथ शेयर करूँगी बाटी के लिए स्पेशल दाल की रेसिपी, आपको बहुत पसंद आएगी। और जो तरीका है इतना इजी है कि आप तंदूर की बाटियाँ खाना भूल जाएंगे। रियली गाइस बहुत अच्छी बाटियाँ बनती हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, देर न करते हुए शुरू करते हैं आज की स्पेशल दाल बाटी की रेसिपी। तो सबसे पहले हम बाटी के लिए प्रिपरेशन कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ लगभग 500 ग्राम गेहूं का आटा, नॉर्मल आटा है जिससे आप रोटियां बनाते हैं। अब हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। तो बाटी में हल्का नमक ही डलता है, बहुत ज़्यादा नहीं डालते हैं। और इसमें हम डालेंगे एक छोटी चम्मच अजवाइन। अजवाइन से बाटी में बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है और अजवाइन फ़ायदेमंद भी होती है। अब यहाँ पर ज़रूरी बात, यहाँ पर डालेंगे एक चौथाई चम्मच मीठा सोडा, जिसे आप बेकिंग सोडा भी या खाने वाला सोडा भी कहते हैं। अब हम इसमें डालेंगे घी। तो यहाँ पर आप मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि घी में अगर मिस्टेक हो गई तो आपकी बाटियाँ बहुत सख्त हो जाएंगी, खुसक नहीं रहेंगी। तो यहाँ पर फ़िलहाल मैं छः छोटी चम्मच घी डाल रही हूँ। यहाँ कोई मेज़रमेंट नहीं है घी डालने का, मैं अभी बताऊँगी कि आप कैसे पहचान करेंगे कि घी परफेक्ट है या नहीं। तो घी को हम अच्छे से मिक्स करेंगे आटा में और फिर हम इसको इस तरह से मुट्ठी में दबाएंगे। अगर ये तुरंत ही फैल रहा है, ये देखिए दबाते ही फैल रहा है ना, तो बंध नहीं रहा है, इसका मतलब है अभी घी की हमें और ज़रूरत है। तो हम थोड़ा-थोड़ा करके इसमें घी डालते जाएंगे और जब तक हमें डालना है, जब तक कि इसमें बिल्कुल लड्डू जैसे आटा ना बंधने लगे तब तक हमें डालना है। अब आप सोच रहे होंगे इतना सारा घी, जी बिल्कुल दाल बाटी है तो घी का इस्तेमाल तो होगा ही। तो मैं यहाँ पर देसी घी डाल रही हूँ, आप यहाँ पर रिफाइंड भी डाल सकते हैं। लेकिन इसमें मैं बता दूं कि इसमें बहुत सारे घी का इस्तेमाल होता है, तभी बाटी का असली मज़ा आता है, क्योंकि ये शाही खाना है, इसमें देसी घी का इस्तेमाल बहुत होता है। तो हमने इसका आटा गूँथ लिया है पानी डाल करके। आटा आपको थोड़ा सख्त गूँथना है, सॉफ्ट नहीं करना है। तो अब हम इसकी पिट्ठी बना लेते हैं। तो इसे आप स्टफिंग भी बोल सकते हैं। तो हम पिट्ठी बनाने के लिए इसमें हम डालेंगे एक छोटी चम्मच देसी घी और साथ में हम यहाँ पर ले रहे हैं डेढ़ कप के लगभग बेसन। अगर आपके पास चना का सत्तू है तो आपको बेसन की ज़रूरत नहीं है, ना ही भूनने की ज़रूरत है, ठीक है। तो आप सीधे सत्तू ले लीजिए, तो इसको भूनिएगा मत, बेसन कच्चा होता है इसलिए मैं इसको भून रही हूँ। तो अब यहाँ पर ज़रूरी बात, गैस को बिल्कुल लो रखना है। पाँच से छः मिनट तक बेसन को लो फ्लेम पर भूनना है, बिल्कुल कच्चापन नहीं रहना चाहिए। इससे एक सौंधी सौंधी सी खुशबू आनी चाहिए।
और जो बेसन है ना, इसका कलर हल्का सा चेंज हो जाना चाहिए, तब तक हमें भूनना है। तो आप देख सकते हैं कि बेसन लगभग मैंने छः सात मिनट तक भूना है और बढ़िया खुशबू आने लगी है और बेसन बिल्कुल अच्छे से भुन गया है। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे और बेसन को ठंडा होने देते हैं। ठंडा होने के बाद हमने इसको एक बोल में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब हम इसमें फिर से डालेंगे थोड़ा सा नमक, बिल्कुल हल्का सा ही नमक डालना है इसमें। और अब हम इसमें डाल रहे हैं जीरा। आटा में हमने अजवाइन मिलाई थी, यहाँ पर हमने जीरा मिलाया है। और इसमें हम डालेंगे घी। तो इसमें भी आपको सेम उसी तरह से देखना है, जब तक ये बंधने ना लगे तब तक आपको घी डालना है। तो यहाँ पर गेहूँ के आटा में मैंने छः चम्मच पहले मिलाई थी और चार पाँच चम्मच मुझे और घी मिलाना पड़ा। तो आप देख सकते हैं इस तरह से मिक्स हो गया है। अब इसको हम बांध करके देख लेते हैं। ये देखिए बिल्कुल लड्डू जैसा बन रहा है ना, इसका मतलब बिल्कुल परफेक्ट घी है। तो इससे बहुत ही खुशक बाटियाँ बनेंगी, आप हाथ से तोड़ेंगे तो बड़ी आसानी से टूट जाएंगी। अब इसमें हम थोड़े से पानी के छींटे मार के इसको अच्छे से गूँथ लेते हैं। तो यहाँ पर ज़्यादा पानी नहीं लगेगा, थोड़ा ही पानी लगेगा क्योंकि बेसन है बहुत जल्दी गीला हो जाता है। तो चलिए इसको हम गूँथ लेते हैं। तो इसको भी हमने सख्त गूँथ लिया है और इन दोनों आटा को हम पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देते हैं, जब तक हम प्रिपरेशन कर लेते हैं अपने दाल की। तो दाल बनाने के लिए यहाँ पर हम ले रहे हैं एक कप अरहर की दाल यानी कि तुअर की दाल, एक कप हम लेंगे मसूर की दाल और एक कप हम यहाँ पर लेंगे टाटा संपन्न की चना दाल। दालों में सबसे ज़्यादा मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है और टाटा संपन्न हाई प्रोटीन की दाल बनाता है। बहुत अच्छी क्वालिटी की ये दाल होती है। तो चलिए इन सभी दालों को हम पानी डाल करके अच्छे से वॉश कर लेते हैं। तो आप इसे कम से कम दो से तीन बार अच्छे से पानी से धो लीजिए। तो चलिए इसको हम धो लेते हैं। तो लीजिए हमने दाल को अच्छे से धो लिया है। अब हम इसको डालेंगे प्रेशर कुकर में। अब हमने जितनी क्वांटिटी में दाल ली है उसकी जस्ट डबल क्वांटिटी में हम इसमें पानी डालेंगे। एक ज़रूरी बात, अगर आप मसूर की दाल को स्किप करना चाहते हैं तो इसकी जगह आप मूंग दाल भी डाल सकते हैं। अब इसमें डालेंगे हम थोड़ी सी हल्दी, तो लगभग हम आधा चम्मच हल्दी डालेंगे इसमें। और इसमें हम डालेंगे एक चुटकी हींग। दाल पकाते समय हींग डालिए, बहुत बढ़िया खुशबू आती है दाल से। और इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और इसका ढक्कन बंद करके इसमें हम दो विसल्स आने देते हैं। डिपेंड करता है आपके प्रेशर कुकर पर कितने विसल्स में ये दाल पक जाती है। तो चलिए हम दाल को पका लेते हैं। तो लीजिए प्रेशर निकल गया है और दाल जो है फाइनली पक चुकी है। आप देख सकते हैं बहुत अच्छी सी दाल पकी है। तो चलिए अब हम चलते हैं इसको फ्राई करने के प्रोसेस में। तो एक कढ़ाई में हम यहाँ पर लेंगे एक बड़ा चम्मच देसी घी। यहाँ पर आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल का यूज़ कर सकते हैं या फिर आप सरसों के तेल का यूज़ भी कर सकते हैं। इसमें हम डालेंगे एक चम्मच जीरा, एक चौथाई चम्मच सरसों के दाने, चुटकी भर हींग और साथ में हम डालेंगे दो लौंग और तीन हम साबुत लाल खड़ी मिर्च डाल देते हैं और इन सभी को हम हल्का सा भून लेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ लहसुन, बारीक कटा हुआ अदरक और इनको हम हल्का सा भून लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक बड़े साइज़ का प्याज जिसको हमने बारीक काट लिया है और प्याज को भी हम अच्छे से भूनेंगे।
तो अभी हमने इसमें हरी मिर्च ऐड नहीं की है तो हम हरी मिर्च भी डाल देते हैं और अब हम प्याज को सुनहरा होने तक भून लेंगे। तो प्याज का कलर आप देख सकते हैं, बहुत बढ़िया गोल्डन ब्राउन हो चुका है। इस स्टेज पर हम डालेंगे कटे हुए टमाटर। तो आप दो मीडियम साइज़ के टमाटर ले लीजिए, इतने पर्याप्त हैं। और टमाटर को भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसमें डालेंगे मसाले। मसाले में हम डाल रहे हैं लाल पिसी हुई मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला और साथ में ही हम डाल रहे हैं एक चम्मच दाल मसाला। अगर आपके पास दाल मसाला नहीं है तो इसमें आप एक चम्मच धनिया पाउडर ऐड कर दीजिए, उससे भी बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। तो चलिए हम सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और खूब अच्छे से भून लेते हैं। मसाला अच्छे से भून चुका है, आप देख सकते हैं। अब हम डाल देंगे अपनी पकी हुई दाल और दाल को भी हम मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक कप पानी, क्योंकि दाल थोड़ी सी गाढ़ी है। अगर आप गाढ़ी दाल खाना पसंद करते हैं तो पानी स्किप कर दीजिए। और चलिए इसको हम ढक करके दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से पकने देते हैं। तो फाइनली जो दाल है हमारी पक चुकी है और बहुत बढ़िया बाटी के लिए स्पेशल दाल बन करके तैयार हो गई है। वैसे तो आप बाटी किसी भी चीज़, सब्जी या दाल के साथ खा सकते हैं। अब जो आटा है अच्छे से सेट हो चुका है तो इसको हम अच्छे से मसल लेते हैं और इसकी हम छोटी छोटी सी लोइयाँ काट लेंगे। लोइयाँ काटने से एक शेप की हमारी बाटी बनेगी। आप चाहे तो डायरेक्टली थोड़ा थोड़ा आटा ले करके इसको बना सकते हैं। तो इसकी हम छोटी छोटी सी बॉल्स बना करके तैयार कर लेंगे। कुछ इस साइज़ की रखनी है, जैसे रसगुल्ले होते हैं उसी शेप में आपको साइज़ में रखना है। तो इस तरह से हम सारी बॉल्स बना करके तैयार कर लेंगे। तो लीजिए हमने सारी बॉल्स बना करके तैयार कर ली है। अब हमने जो बेसन का डो बना करके रखा हुआ था, इसकी भी हम बॉल्स बनाएँगे। लेकिन इसकी जो बॉल्स है थोड़ी छोटे साइज़ में रहेंगी, क्योंकि ये पिठी है तो हमें बहुत ज़्यादा क्वान्टिटी में इसको नहीं भरना होता है। तो चलिए इसकी भी हम बॉल्स बना करके तैयार कर लेते हैं। तो लीजिए हमने इसकी छोटी बॉल्स बना ली हैं। अब हम बनाएँगे बाटी। तो बड़ी वाली बॉल्स को हम इस तरह से फैलाएँगे और छोटी वाली बॉल्स को इसके अंदर रखेंगे और ऊपर से इसको अच्छे से कवर कर देंगे और इसको फिर से हम गोल गोल घुमाते हुए एक सा कर लेंगे। तो लीजिए हमारी जो बाटी है बन करके तैयार है। तो इसी तरह से हम सारी बाटियाँ बना करके तैयार कर लेंगे। यहाँ पर ज़रूरी बात ज़रूरी नहीं है आप बेसन की डो की छोटी छोटी बॉल्स बनाएँ, आप थोड़ा थोड़ा सा बेसन का मिश्रण ले करके बीच में इसकी स्टफिंग जो है लगाते जाइए तो ऐसे भी बन जाती है। तो चलिए जो बाटियाँ हैं आप चाहे तो इसको गोल शेप में भी रख सकते हैं, लेकिन मैं इसको हल्का सा चपटा कर देती हूँ जैसे पेड़े होते हैं, क्योंकि जो नॉर्मली बाटी होती है इसी शेप में होती है। तो बाटी बन करके तैयार है। अब चलते हैं गैस की तरफ। तो ये मेरा पहला मेथड है और जो मैं दूसरा मेथड बताऊंगी ये इससे भी कहीं ज़्यादा अच्छा है, तो वो आप ज़रूर देखिएगा, स्किप मत करिएगा। तो हमने अप्पे पैन लिया है, उसमें हमने हल्का हल्का ऑयल लगा दिया है, यानी कि घी लगा दिया है। और अब हम सारी बाटियों को इसमें रख देते हैं और इसके बाद हम इसको लिड से ढक देंगे। गैस को बिल्कुल लो रखना है, लो फ्लेम पर आपको 10 मिनट तक नीचे की तरफ पकने देना है। गैस को बिल्कुल भी आपको तेज़ नहीं करना है, वरना बाटी अंदर से कच्ची रह जाएगी। और 10 मिनट बाद हम बाटी को पलट लेते हैं। तो आप देख सकते हैं ये नीचे की तरफ काफ़ी अच्छे से सेक चुकी हैं। तो लो फ्लेम पर ही आपको सेकना है। और जो दूसरा मेथड है उसमें थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन बाटी बहुत बहुत ही अच्छी बनती है। तो चलिए मैं इसको हम फिर से ढक देते हैं और 10-15 मिनट बाद हम फिर से इसको पलट लेंगे। तो आप देख सकते हैं नीचे की तरफ भी बहुत बढ़िया बाटी सिक गई है। ये देखिए बहुत परफेक्टली बाटी बनी है। तो चलिए अब हम इन सभी बाटियों को निकाल लेते हैं। अब यहाँ पर मैंने कटोरे में देसी घी रखा हुआ है और इसमें हम सारी बाटी को डाल देंगे। जो लोग बाटी खाते होंगे या शौकीन है वो अच्छी तरह जानते होंगे कि बाटी का असली मज़ा देसी घी के साथ ही आता है। जब तक उसमें डूबे ना रहें 10-15 मिनट तक, जब तक उसका असली मज़ा नहीं आता, तो इसको हम 10 मिनट के लिए डुबो करके रख देते हैं ताकि जितना भी घी है अंदर एब्जॉर्ब हो जाए। तो चलिए यहाँ पर हम प्लेटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने जो दाल बनाई थी उसको हम सर्व करेंगे। तो लीजिए तैयार है हमारी बहुत ही खुशक बाटी दाल के साथ। तो चलिए मैं आपको एक बाटी तोड़ करके दिखा देती हूँ कि ये अंदर से कितनी सॉफ्ट है, कितनी आसानी से टूट रही है। तो ये देखिए आप कि कितनी आसानी से हाथ से ही हम इसको तोड़ पा रहे हैं, बिल्कुल भी सख्त नहीं है, बहुत ही खुशक बाटी बनी है। तो चलिए अब मैं आपको सेकंड मेथड बताती हूँ। यहाँ पर मैं आपको तंदूर बनाना बता रही हूँ। इसके लिए आप एक कढ़ाई रख लीजिए, कोई सी भी कढ़ाई हो, मोटे तल की हो, नॉन स्टिक हो, इसमें हम बिछा देते हैं नमक जो हम केक में इस्तेमाल करते हैं। आप बालू भी बिछा सकते हैं। इस तरह का आप स्टैंड रख लीजिए, ये नहीं है तो छोटी सी कटोरी रख लीजिए। अब इसके ऊपर रखेंगे हम इस तरह से जो छन्नी आती है इसको हम रख लेंगे, तो थोड़ी सी ऊंचाई रहेगी, टच में नहीं रहेगा नमक की ये बाटियाँ। तो इसमें हम बाटी रख लेंगे। तो एक बार में जितनी बाटी बन जाए आप रख सकते हैं। अब अगर आपके पास इस तरह से स्टैंड या छन्नी नहीं है तो आप क्या करिए, जो आटा छानने वाली छन्नी होती है ना, उसको उल्टा करके रख दीजिए, तो आपके टू इन वन काम हो जाएंगे। वो ऊंचाई भी रहेगी और उसमें ऊपर जाली रहती है, तो उसमें आप बाटियाँ भी रख सकते हैं। तो लीजिए मैंने सभी बाटियों को सेट कर दिया है और अब हम इसको ढक देंगे। लीजिए बन करके तैयार है हमारा घर का तंदूर। सबसे बढ़िया होता है वही वर्क करता है जो बाज़ार वाले तंदूर करते हैं, कह लीजिए ये ओवन वाला वर्क भी करता है। अंदर ही अंदर हीट रहती है, नमक से हीट निकलेगी, बाटी धीमी धीमी आंच पर सिकती है। तो आपको इसको लो टू मीडियम फ्लेम पर लगभग 15 से 20 मिनट तक सेकना है। बीच बीच में आप चाहे तो चेक करते जाइए। ये देखिए मैं आपको बीच में थोड़ा सा चेक करके बता रही हूँ, ये अभी हल्की हल्की हुई है, ज़्यादा नहीं हुई है। तो इसको अभी हम फिर से सेकने देते हैं। तो इनको सिकने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है, लगभग 20-25 मिनट नीचे की तरफ सिकने में लग जाएंगे, लेकिन धीमी आंच पर ही बाटी सेकी जाती है। तो चलिए इनको पलट लेते हैं। तो ये देखिए कितनी बढ़िया बाटी नीचे की तरफ सिक चुकी है। अब इसको हम फिर से ढक करके दूसरी तरफ भी सेक लेते हैं। तो लगभग 15 से 20 मिनट भी दूसरी तरफ लगेंगे सिकने में। आप चाहे तो बीच बीच में चेक कर सकते हैं। तो चलिए इनको हम फिर से देख लेते हैं। तो ये देखिए नीचे की तरफ कितनी बढ़िया सिकी हैं, बिल्कुल बिस्किट जैसी ये फट चुकी है। तो अगर इस तरह से फटती हैं तो ये इंडिकेशन है कि बहुत बढ़िया परफेक्ट बाटी बनी है। तो कभी-कभी थोड़ी बहुत दरारें पड़ती हैं, कभी-कभी ज़्यादा पड़ जाती हैं, तो उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, बस टूटने से बहुत आराम से टूटनी चाहिए, खुशक रहनी चाहिए। तो चलिए इनको हम निकाल करके घी में फिर से डुबो देते हैं, 5-10 मिनट के लिए डूबे रहने दीजिए। तो लीजिए ये हमारी तंदूर वाली बाटी बनकर के तैयार है।
तो इसको भी हम सर्व करेंगे। तो ये देखिए कितनी सुंदर लग रही है बाटी। कोई कह सकता है इसको हमने बिना ओवन, बिना तंदूर के बनाया है, वो भी घर के तंदूर से। रियली गाइस विश्वास नहीं होगा, बहुत ही अच्छी बाटी बनी है। तो चलिए मैं आपको एक बाटी तोड़ करके दिखा देती हूँ। ये देखिए कितनी आसानी से टूट रही है, ये अंदर से बहुत ही खुशक है और देखिए कितने अंदर तक इसमें घी एब्जॉर्ब हो गया है, बहुत ही टेस्टी है। तो आप भी घर पर बड़े आसानी से दाल बाटी बना करके तैयार कर सकते हैं और इसका एंजॉय कर सकते हैं। तो गाइज़ उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की मेरी रेसिपी आई होगी पसंद। अगर फ्रेंड्स आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर आपने अभी तक हमें यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिए। हमें फेसबुक पेज पर फॉलो करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो गाइज़ फिर मिलते हैं अपनी अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।